Hello everyone, welcome to PCB Baba channel. PCB Baba channel के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं फ्रेंड्स 8 मार्च के करंट अफेयर्स को। तो चलिए शुरुआत करते हैं। चर्चा में रहा सुपेस पोर्टल किसकी पहल है? क्वेश्चन नंबर वन, जिसका विकल्प यहाँ पे दिया हुआ है शिक्षा मंत्रालय ने, सर्वोच्च न्यायालय की ये पहल है, या फिर उच्च न्यायालय की ये पहल है, या फिर गृह न्यायालय की पहल है। तो सुपेस पोर्टल जो है ये पहल है सर्वोच्च न्यायालय की। सर्वोच्च सर्वोच्च न्यायालय ने पहल करी है। सर्वोच्च न्यायालय के जो सीजीआई हैं या फिर मुख्य न्यायाधीश हैं, जिनका नाम है S A Bobde. S A Bobde जो हमारे हैं फोर्टी सेवन चीफ जस्टिस, इन्होंने पहल करी या फिर इसका उद्घाटन किया सुपेस पोर्टल का। सुपेस पोर्टल का फुल फॉर्म जो है वो है Supreme Court portal for assistance in courts efficacy. यह एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है जो न्यायाधीशों के वर्कलोड को कम करता है। कैसे? सपोज करिए सुप्रीम कोर्ट में कोई अगर केस आ जाता है तो केस से रिलेटेड क्या-क्या बातें हैं, कौन-कौन सी धाराएं लगेंगी, यह सुपेस पोर्टल के द्वारा जाना जा सकेगा। लेकिन उसके ऊपर नतीजे देने का काम सिर्फ और सिर्फ न्यायाधीश करेगा फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो है सुपेस पोर्टल जो है न्यायाधीशों के वर्कलोड को कम करेगा। और मैं बता दूं फ्रेंड्स, 47 चीफ जस्टिस जो है हमारे एस ए बोबडे, उन्होंने इस सुपेस पोर्टल की पहल की, इसको लॉन्च किया है। और ये जो 47 हमारे चीफ जस्टिस है ये सेवानिवृत्त हो जाने वाले हैं और 24 अप्रैल से हमारे नए सीजीआई या फिर मुख्य न्यायाधीश होने वाले हैं, जिनका नाम है एन वी रमन्ना, और ये हमारे 48वें मुख्य न्यायाधीश होंगे सर्वोच्च न्यायालय के फ्रेंड्स। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना जनवरी 1950 में हुई थी और यहाँ के जो मुख्य, यहाँ के जो न्यायाधीश होते हैं वह कब तक रिटायर्ड हो जाते हैं? वे रिटायर्ड हो जाते हैं पैंसठ साल की उम्र में फ्रेंड्स। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू में लिखा है, पब्लिक सिस्टम में नवाचार लाने के लिए अटल इनोवेशन मिशन ने हाल ही में निम्नलिखित में से किसके साथ साझेदारी की है? किसके साथ मिलकर साझेदारी की है? ए विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय के साथ, बी शिक्षा मंत्रालय, C centre for innovation in public system, या फिर आईआईटी खड़गपुर के साथ में। तो ये जो नवाचार लाने के लिए अटल इनोवेशन मिशन ने हाथ मिलाया है वह मिलाया है centre for innovation in public system के साथ में फ्रेंड्स। यहाँ पर जो शब्द है नवाचार, इसका अर्थ क्या होता है? किसी स्थापित वस्तु में परिवर्तन लाना। अगर मैं आपको बताऊं फ्रेंड्स, अगर आप सन 2000 में चले जाएं और आज का जो सन है 2021, सन 2000 में आप देखते होंगे अगर आपके बैंक के खातों में पैसा है तो उसमें से अगर आपको निकालना है तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा? पैसा निकालने के लिए बैंक में जाना पड़ेगा। लेकिन आज के समय में बहुत सारे नए-नए ऐप आ गए हैं, भीम आ गया है, यूपीआई आ गया है, जिससे क्या होता है आप ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करते हैं या फिर कोई सामान खरीदना है या फिर किसी को पैसा पहुंचाना है तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। वहाँ इसके लिए बैंकों में जाने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर जो किसी भी चीज़ों में परिवर्तन आ रहा है, इसी चीज़ों को हम कहते हैं नवाचार। जैसे कि पहले के समय में आप अगर मार्केट से सामान कोई ख़रीदना है तो आपको मार्केट जाना पड़ता था, लेकिन आज के समय में आप ऑनलाइन ऑर्डर कर देते हैं, मार्केट से आ जाता है। ये भी एक नवाचार है एक प्रकार का। तो अटल इनोवेशन मिशन तथा जो इसमें विकल्प सी है centre for innovation public system, ये दोनों का काम है नवाचार लाना और इसके अलावा एंटरप्रेन्योर उद्यमिता को विकास करना, उद्यमिता को बढ़ावा देना है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो आंसर है वो फ्रेंड्स है सी। क्वेश्चन नंबर थ्री पर, निम्नलिखित में से किसने ब्रिक्स देश के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंकों के गवर्नर की 2021 की पहली बैठक की मेजबानी की? इसका मतलब है फ्रेंड्स जो ब्रिक्स देश हैं, ब्रिक्स देश कौन से कौन से है फ्रेंड्स? ब्रिक्स में देखिए फ्रेंड्स, ब्रिक्स जो लिखा है इसमें बी से मतलब होता है ब्राज़ील, आर का मतलब होता है रसिया, आई का मतलब होता है इंडिया, सी का मतलब होता है चाइना और एस का मतलब होता है साउथ अफ्रीका। तो ब्राज़ील, रसिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, इन सभी देशों के वित्त मंत्री और साथ ही साथ इन सभी देशों के जो <clears throat> केंद्रीय बैंकों के गवर्नर थे, उन सबने मिलकर 2021 में बैठक की और इस बैठक की मेज़बानी जो किया उसने की, वो किया भारत ने। भारत की ओर से भारत के वित्त मंत्री और केंद्रीय बैंक के गवर्नर बैठे। वित्त मंत्री हमारे निर्मला सीतारमण है और केंद्रीय बैंक के गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। ब्रिक्स का बारहवां संस्करण जो है नवंबर 2020 में हुआ था वर्चुअल माध्यम से, जिसकी मेज़बानी रूस के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन ने किया था फ्रेंड्स। और इसके अलावा जो ये ब्रिक्स की बैठक हुई जिसमें भारत ने मेज़बानी करी, इसके एजेंडे क्या थे फ्रेंड्स? इसके एजेंडे थे ग्लोबल इकोनॉमिक आउटलुक पर चर्चा करना, कोविड नाइन्टीन महामारी पर चर्चा करना, डिजिटल टेक्नोलॉजी पर चर्चा करना और इसके अलावा <coughs> जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उनके फाइनेंसिंग पर चर्चा करना। ब्रिक्स का जो हेडक्वार्टर है फ्रेंड्स वो शंघाई चाइना में है और ब्रिक्स के जो प्रेसिडेंट है वह है मार्कोस प्राडो ट्रेजो फ्रेंड्स। आगे चलते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर फोर पर। क्वेश्चन नंबर फोर में हाल ही में फातिमा जकारिया का निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? ए जो है खेल, बी नृत्य, सी जो है पत्रकारिता या फिर डी अंतरिक्ष विज्ञान। तो इसमें से सही आंसर जो है वह पत्रकारिता फ्रेंड्स। फातिमा जकारिया जो है ये सन 2006 में पद्मश्री से सम्मानित भी हुई थी, पचासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। यह time the Times of India की पत्रकार थी एक समय की। तो Fatima Zakaria very important question. Question number five में खबरों में रहा पोंग डैम लेक वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है friends? A Uttarakhand, B Assam, C Sikkim या फिर डी हिमाचल प्रदेश। यह देखिए फ्रेंड्स, पोंग डैम लेक जो है इसको हम लोग महाराणा प्रताप सागर भी कहते हैं, महाराणा प्रताप सागर भी कहा जाता है। महाराणा प्रताप सागर जो है पोंग डैम लेक को कहा जाता है और ये हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में है फ्रेंड्स। और ये खबरों में क्यों था फ्रेंड्स? क्योंकि हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा में जो पोंग डैम लेक है यहाँ पर बहुत सारे पंछी आते थे ब्रीडिंग करने के लिए, रहने के लिए, ठंडी के मौसम में जो शरद ऋतु तक रहते हैं मार्च तक। तो यहाँ पर क्या हो गया फ्रेंड्स, कम से कम पाँच हज़ार पक्षी मर गए फ्रेंड्स, पाँच हज़ार पक्षी मर गए। और ये किसके द्वारा मरे फ्रेंड्स? एक वायरस के द्वारा जिसका नाम है बर्ड फ्लू इन्फ्लुएंजा। यह इस यह बर्ड फ्लू इन्फ्लुएंजा जो है इसका एक और नाम है जिसको कहते हैं एवियन इन्फ्लुएंजा, जिसके कारण यह पोंग डैम लेक के जो पक्षी थे वह सब मर गए। हालांकि एवियन इन्फ्लुएंजा जो है वह खासकर मुर्गियों में देखने मिलता है, चिकन में देखने मिलता है फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पर जो है इसी वायरस के कारण यहाँ के पंछी मर गए फ्रेंड्स। और इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में और भी बहुत सारे अभ्यारण्य हैं, वन्य जीव अभ्यारण्य हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं। खाली Pong dam lake wild life sanctuary नहीं है, उनके भी नाम जो है हिमाचल प्रदेश के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के हैं Chandratal wild life sanctuary, Kibber wild life sanctuary, Lepa Asrang wild life sanctuary, Darang Ghati wild life sanctuary, Renuka wild life sanctuary, Kugti wild life sanctuary, Khokhan wild life sanctuary और धौलाधार वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इतने सारे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हिमाचल प्रदेश में फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर फोर्ब्स ने साल 2021 के लिए दुनिया भर में अरबपतियों की लिस्ट जारी की है। इस लिस्ट के अनुसार दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति कौन है? A Jeff Bezos, B Elon Musk, C Bill Gates या फिर डी मार्क जुकरबर्ग। इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वह है A Jeff Bezos. Jeff Bezos की कंपनी का नाम है अमेजॉन और इनके पास जो पैसा है वह है करीब करीब एक सौ इकहत्तर बिलियन डॉलर, इतना पैसा है इनके पास। और दूसरे नंबर पे जो रहे वह रहे Elon Elon Musk. Elon Musk की कंपनी का नाम है स्पेस एक्स और इनके पास है एक सौ उनसठ बिलियन डॉलर फ्रेंड्स। और भारत के जो <clears throat> जो अमीर व्यक्ति हैं उनका नाम है मुकेश अंबानी फ्रेंड्स, मुकेश अंबानी। और यह जो है ये दसवें नंबर पर है, ये एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति है फ्रेंड्स। इन्होंने चीन के अलीबाबा के जो अलीबाबा के जो जैक मा है उनको भी पीछे छोड़ दिया फ्रेंड्स। ये एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति हो गए हैं मुकेश अंबानी। और भारत जो है, भारत अमेरिका और चाइना के बाद, अमेरिका और चाइना के बाद तीसरे नंबर पे आता है सबसे धनी व्यक्ति के सूची में फ्रेंड्स। अब आगे चलते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर सात पे, स्थानांतरण और पोस्टिंग से संबंधित संशोधित दिशा निर्देशों के अनुसार केंद्रीय सतर्कता आयोग के अधिकारियों का स्थानांतरण अब हर साल कितने साल पर किया जाएगा? देखिए फ्रेंड्स, केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है इसको कहते हैं सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। तो सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के जो अधिकारी हैं इनके ऊपर फ्रेंड्स एक रूल बना दिया गया है कि अब यह एक जगह पर रहकर ड्यूटी नहीं कर सकते, ज़्यादा से ज़्यादा ये वहाँ पर रह पाएंगे तीन साल। तीन साल के बाद इनका क्या होगा, दूसरी जगह पे फिर से पोस्टिंग हो जाएगी फ्रेंड्स। एक जगह पे इनकी पोस्टिंग अब हमेशा के लिए नहीं रह पाएगी फ्रेंड्स। और ऐसा क्यों किया गया है फ्रेंड्स? ये इसलिए किया गया है फ्रेंड्स क्योंकि अक्सर आने वाले समय में ये देखा जाता है कि जो अधिकारी होते हैं केंद्रीय सतर्कता आयोग के, वह ब्राइब लेना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से ये कदम उठाया गया है फ्रेंड्स। आगे बात करते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर एट की, हमारी सड़क और तामीर तरक्की मोबाइल ऐप किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में लॉन्च की गई? <coughs> A Ladakh, B Jammu Kashmir, C Delhi या फिर डी हिमाचल प्रदेश। तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वह है जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है जिसका नाम है हमारी सड़क, हमारा सड़क और तामीर तरक्की मोबाइल ऐप। इसके तहत में क्या होगा फ्रेंड्स, जैसे देखिए फ्रेंड्स, जो सरकार है हमारी, जो सरकार है हमारी, अगर उसके द्वारा, उसके द्वारा अगर कोई आ, कोई फैसिलिटी या फिर कोई लाभ या फिर कोई सूचना सरकार देती है, वह कैसे जम्मू कश्मीर के लोगों तक पहुंचेगी, इसके लिए उन्होंने एक कम्युनिकेशन का माध्यम बनाया है और उसी का नाम है हमारी सड़क और हमारा सड़क और तामीर तरक्की नाम का मोबाइल ऐप। इसी मोबाइल ऐप के द्वारा ये क्या करेंगे, कम्युनिकेट कर पाएंगे जम्मू कश्मीर के लोगों से। और ये करेगा क्या, यह करेगा क्या, ये जम्मू कश्मीर के निवासी जो हैं ये अपनी शिकायत दर्ज कर सकते हैं उसमें और उसको ट्रैक भी कर सकते हैं उस ऐप के द्वारा। और इसके अलावा इस ऐप के जरिए पता लगा सकते हैं कि जम्मू कश्मीर में क्या प्रोजेक्ट चल रहा है सरकार के द्वारा फ्रेंड्स। तो ये हमारा सड़क और तामीर तरक्की जो है ये जम्मू कश्मीर में लॉन्च किया गया है ये ऐप, जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है फ्रेंड्स। <coughs> अब बात करते हैं फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नौ की। निम्नलिखित में से किन्हें वित्त मंत्रालय में राजस्व विभाग का नया सचिव नियुक्त किया गया है फ्रेंड्स? तो यहाँ पर ए अजय सेठ या फिर बी अजय भूषण पांडे, सी तरुण बजाज या फिर डी अली रजा तिवारी। तो यहाँ पर जो सही आंसर है फ्रेंड्स वह है तरुण बजाज। तरुण बजाज जो है वह वित्त मंत्रालय में राजस्व विभाग में नए सचिव नियुक्त किए गए हैं फ्रेंड्स। और इनसे पहले कौन वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग में नए राजस्व विभाग में सचिव थे फ्रेंड्स? वह थे अजय भूषण पांडे। कौन थे फ्रेंड्स? अजय भूषण पांडे। ये जो है ये सेवानिवृत्त हो चुके हैं, रिटायर्ड हो चुके हैं। इनके बाद जो बनेंगे वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के नए सचिव वो बनेंगे तरुण बजाज। तरुण बजाज जो हैं वो हरियाणा कैडर के उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के आईएएस ऑफिसर है फ्रेंड्स। और इसके अलावा वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों में भी एक नए सचिव नियुक्त किए गए हैं फ्रेंड्स, जिसका नाम है अजय सेठ। तो याद रखिए फ्रेंड्स, ये भी अजय सेठ जो है वह वित्त मंत्रालय के आर्थिक मामलों के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं और तरुण बजाज वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के नए सचिव नियुक्त किए गए हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर टेन पे चलते हैं फ्रेंड्स। साल 2020 के देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? A Ashutosh Bhardwaj, B Rahul Singh, C Ravish Kumar या फिर डी मृत्युंजय पांडे। तो इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वह है आशुतोष भारद्वाज। आशुतोष भारद्वाज की एक उपन्यास है, आलोचक उपन्यास, जिसका नाम है पितृवध। क्या नाम है फ्रेंड्स? पितृवध। इसके लिए इन्हें सन 2020 के देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान से सम्मानित किया जाएगा फ्रेंड्स। ये तो 2020 के थे फ्रेंड्स। 2019 में किसे देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान से सम्मानित किया गया? तो वो है राहुल सिंह। राहुल सिंह जो है वह झारखंड से हैं। इन्हें जो है विचार और आलोचना नामक के उपन्यास के लिए 2019 के देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान से सम्मानित किया गया फ्रेंड्स। और इसके अलावा देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान जो है हर साल 5 अप्रैल को दिया जाता है और किसके द्वारा दिया जाता है फ्रेंड्स? देवी शंकर अवस्थी की पत्नी कमलेश अवस्थी के परिवार के द्वारा फ्रेंड्स। देवी शंकर अवस्थी जो है वो उत्तर प्रदेश के उन्नाव से जन्मे थे और यहाँ पर मैं बता दूं फ्रेंड्स, इनका जो जन्म है वो 5 अप्रैल 1930 को हुआ था और इनका जो मृत्यु है वह 11 जनवरी उन्नीस सौ छाछठ को हो गया था फ्रेंड्स। मैं छत्तीस साल की उम्र में इनके एक्सीडेंट में देहांत हो गया था। यह एक चमकते हुए लेखक थे जिनकी मृत्यु हो गई। तो इनकी पत्नी जो है इनकी याद में ही यह देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान देती है। तो यहाँ पर आपके सामने करंट अफेयर्स के एक आठ अप्रैल के करंट अफेयर्स पूरे होते हैं। मैं आशा करता हूँ कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर आपको लेक्चर पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। हाँ, मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब है इसलिए बीच में खांस देता हूँ, उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ फ्रेंड्स। मिलते हैं आगे नौ अप्रैल नौ अप्रैल के करंट अफेयर्स में, तब तक के लिए खुश रहें।